सेव बर्फी इसके लिए हमें चाहिए हाई, वेल्कम टू संजीव कपूर खजाना, मैं हूँ शीतल आज हम बनाने वाले हैं सेव बर्फी आपने तो बहुत सारी बर्फिया खाई होंगी चलिए आज कुछ नया ट्राइ करते हैं इसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले हम एक नॉनस्टिक पान गरम करेंगे और इसमें हम बनाएंगे चाशनी इसमें हम डालेंगे चिनी और देड़ कप पानी इसे हम चिनी घूलने तक उबाल लेंगे अभी हम इसमें डालेंगे दो छोटे चमच दूथ ये हम इसलिए डालते हैं कि चिनी में जो गंदगी होती है वो उससे निकल जाती है ये देखिए ये जो गंदगी है इसे आप स्पून के मदद से निकाल लीजिए अभी हम इसमें डालेंगे सेम और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे इसे आप ज़्यादा ना पकाईए अभी हम डालेंगे मावा और इसे भी मिला लेंगे इसमें हम डालेंगे एक कप दूद ये मिक्षर को हम तब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छी तरह से गाड़ा ना हो ये देखिए अच्छी तरह से गाड़ा हो चुका है अभी हम इसमें डालेंगे रोज असेंस, आदे काजू, आदे पिस्ता और आदे बदाम और इसे भी अच्छी तरह से मिला लेंगे ये लीजिए ये मिक्षर अभी रेडी है अभी हम इसे एक बर्फी ट्रे में निकाल लेते हैं हम इस बर्फी ट्रे को तेल से ग्रीस करेंगे ट्रे ग्रीस हो चुका है अभी ये बनाए हुए मिक्षर को इसमें सेट करेंगे अभी हम इस पर डालेंगे बचे हुए पिस्ता काजू और बादाम और इसे हम रेफ्रिजरेट करेंगे जब तक ये सेट ना हो ये लीजे सेव बर्फी अच्छी तरह से सेट हो चुकी है अभी हम इसे स्क्वेर्स में काट लेंगे अभी हम इसे एक सर्विंग प्लैटर में अरेंज करते हैं लीजे सेव बर्फी रेडी है इसे आप तुरन सर्व कीजे